आज हम बनाने जा रही है बहुत जबरदस्त और लाजवाब सी पाकिस्तानी रेसिपी यह है चिकन कटाकट जैसे इसका नाम यूनिक है वैसे इसका टेस्ट भी बहुत जबरदस्त है तो जल्दी से ट्राइक कीजिए आप इस रेसिपी को कमें सेक्शन में बताइए चैनल को लाइक कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजए यहां पर मैंने चार लेग ली है 1500 ग्राम कीमा डाइसो ग्राम कलेजी और 200 ग्राम बॉनलेस चिकन लिया है यह देखे चार चीज ली है मैंने इसके अंदर इस तरह से एक बड़ी साइस की प 120 ग्राम फ्रेश तहीली है एक कटोरी हरी धनिया कटी हुई एक टीस्पून काली मिर्च एक टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च एक टीस्पून नमक एक टेबल स्पून कुटी हुई साबुद धनिया पांच हरी मिर्च पारी कटी हुई एक इंच अदरक का टुकड़ के लच्छा और यहां हमने लहसुन का पानी लिया है तवे पे हमें ऑईल डालना है यहां पर मैंने तवा यूज कर रही हूं कि कटा कट कर रहे हैं तो तवे बनता है और हम इसमें सारी चीज़े चारों चीज़े डाल देंगे कलेजी बॉनलेस चिकन चिकन का कीमा और लैग य आप लोग इस रसीपी को कढ़ाई में बना सकते हैं अगर आप लोगों के पस इतना वड़ा तवा नहीं है तो इसमें कढ़ाई में बना सकते हैं तो बना इस न् funcion पॉत प्रूबा this से अपना ściele के मिया नश्यारे हूद मैं इसको निआ कर भाल दिखा ऩारी हूं कैसे मिक् और इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे और यह बहुत ही फिर्मिस रेसिपी है इसका टेस्ट भी बहुत लाजवाब है बनने के बाद यह बहुत ही टेस्टी लगा था तो आप इसे ज़रूर राइ किजे ज़रूर और कमने सक्षिन वे आपको यह रेस्पी कैसी लगी है मिक्स करने के बाद प्यास को हम इसमें टर्माटर भी आट कर देंगे बिल्कुल रेड रेड हो सके तो आप टर्माटर लेजिए यह देखिए अब मैं इसको ढखके पका लोंगी दस मिनट के लिए यह देखिए बहुत अच्छी तरह से टमाटर बिल्कुल मैश हो चुका है अच्छी तरह से भून चुकी है फिर मैंने इसमें लहसुन का पाने डाल दिया कुटी हुई लाल मिर्च डाल दिया और यह काली मिर्च डाल दी नमक डाल दिया कुटी हुई हारी धनिया साबूत हारी मिर्च अध्रकल अच्छा इस सारी चीज़े डालने के बाद मैं इसको अच्छी ता से मिक्स कर लोंगी कि यह देखिए यह टमाटन मैंने रेड लिया था तो इस वज़े सी रेड रेट सा दीक रहा था बिना मसाला डाले और तवे पर बनने से भी होता है इसके इंदर यह ऐसा दिखता है नॉन नॉन स्टिक तवा नहीं लिया मैंने अब मैं इसे मसाले को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी देख लीजे लैग बिल्कुल पक चुकी है अच्छी तरह से मसाला अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद दही डाल देंगे इसमें यह देखिए अब दही डालने के बाद में मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और इसका टेस्ट इतना लाजवाब इतना लजीज होता है पाकिस्तानी डिशिस भी बहुत ही अच्छी होती है तो आप लोगों कुछ जरूर ट्राइ करनी चाहिए 5 फीज़य कैने चाहि है और यह देखिए nights जो चिकन का लैक पीस है वो में सारा निकाल लोंगे वाकिंखे हम्ये। कटाकट नहीं करना है सारी ल्एक पर निकालने के बाद में एक कटोवरी ऑलगी पहले मैं तोड़ा सो चीकन डाला था अब मैंने इसमें गाल है तॉली तॉल यह में तीन बार ऑफ नलता है उससे हम कर लेंगे स्टिकन को कटा कट क्योंकि इसी वज़े से इसका नाम कटा कट पड़ा है और मैं आप लोगों को वॉइस सुनाओंगे देखे कितने कटा कट वाल यवाज आएगी स्ट्राङ्च करने अबना घर रर वाल यव उपका टा है याल न eye कि यह देखिए अच्छे से हमने चिकन को कटा-कट कर लिया है यह बन गया है चिकन कटा-कट बहुती जबरदस तरीके से कर लिया है लेग हमने इसलिए निकाल ली ती क्योंकि हमें चिकन को कटा-कट करना था अब जब हमने पूरा अच्छे से तो अब हम इसमें लग डाल दिया है बहुत ही अलग सा नाम है कटा कट मुझे भी बोलने हैं थोड़ा जीब सा लग रहा है आप लोगों को भी लगेगा और अब थोड़ा सा ओईल डाल दिया है यह देखिए जो ऑईल कटम हो गया था तुम तीन टाइम इसमें ऑईल डालते ह है तो अब हमने इसमें क्या किया कटी हुई हरी धनिया डाल दिया क्योंकि बिल्कुल बनके रड़ी है मिक्स कर लेंगे क्योंकि और हरा धनिया डाला है तो इसको हलका सा मिक्स कर लेंगे और हमने भी लो फ्लेम कर दी है बिल्कुल अब यह मिक्स करने के बाद हम लोग इसक बनता है आप जो तक इसे ट्राइं नहीं करेंगे आप लोगों को पताने चलेगा कितनी जबर्दस रेसिपी है अगली रेसिपी मिलते हैं जब तक के लिए अल्लाहाफिज आप लोगों को यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी बाइबाइब सीए सून